नमस्कार साथियों, गौरव ज्ञान धारा में आपका स्वागत है। आरबीएससी की अपनी ये चौथी क्लास है और चौथी क्लास में तकरीबन तकरीबन राजस्थान की अपनी जो छठी कक्षा की राजस्थान अध्ययन की पुस्तक है वो तकरीबन आधी होने आई है और बेहतरीन नोट्स मेकिंग पैटर्न पे आपके सभी के नोट्स भी बन रहे हैं, आप अच्छी तरीके से समझ भी रहे हैं और याद भी कर रहे हैं, ऐसी मेरी उम्मीद है। क्यों उम्मीद है? क्योंकि मैं खुद इसके प्रति मेहनत कर रहा हूं और मैं मुझसे पढ़ने वाले विद्यार्थियों से भी ये उम्मीद करता हूं कि वो भी इसको सीरियस लेकर मेहनत करें और जो पढ़ने वाले अपने भाई बंधु साथी जो भी है उन तक साझा जरूर करें। आज जो पढ़ने जा रहे हैं साथियों, अपना जो चैप्टर है वो कक्षा छह का अध्याय पांच और आठ। अब पांच और आठ क्यों है वो भी मैं बताऊं आपको। अध्याय पांच देखोगे तो आजादी से पूर्व सरकार का स्वरूप। अब ये अध्याय इतना बड़ा भी नहीं है और इसे समझना इतना आ, मतलब एक तरीके से समझना तो पड़ता है, लेकिन इसमें से प्रश्न बहुत कम बनते हैं। ये ऐसा चैप्टर है जिसमें से विद्यार्थी समझ नहीं पाते कि प्रश्न बनते कैसे हैं, नोट्स बनाने कैसे हैं और याद करना क्या है, छोड़ना क्या है। तो ये चैप्टर जो होते हैं ऐसे चैप्टर ही अपने को क्या है स्कूल की किताबों के प्रति बोरियत सी महसूस करवा के फिर उसको छुड़वा देते हैं, फिर अपन जो है इनको पढ़ नहीं पाते कंटिन्यू। तो यहाँ पे इस इस क्लास के अंदर मैं आपको ये आ, मतलब बढ़िया नोट्स मेकिंग पैटर्न पे पढ़ा भी दूंगा, बता भी दूंगा। और फिर जो है छठा और सातवां अध्याय जो इसमें है वो भूगोल से रिलेटेड है। तो भूगोल में आप सभी को पता है कि अपने जिले परिवर्तित हो रहे हैं, तो अपन जिलों को मतलब इसीलिए भूगोल के चैप्टर को छू नहीं रहे क्योंकि वो वैसे भी चेंज होंगे। फिर आठवां चैप्टर जो है वो वैसे देखा जाए तो मतलब संसाधनों से संबंधित है, लेकिन उसमें जिले चेंज होने का कोई ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ रहा है, तो उसको फिर पढ़ेंगे। तो उसमें से कुछ पार्ट आज पढ़ेंगे, कुछ अपन कल पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं साथियों अपनी इस क्लास को। सबसे पहला जो अपना चैप्टर और पहली जो स्लाइड है अपनी वो है आजादी से पूर्व। देखो ये तो है टॉपिक का नाम ही यही है। अब इसके प्रश्न कहां पे या किस तरीके से कौन से चैप्टर के अंदर बनते हैं, तो अपने <coughs> जो राजपूत काल पढ़ते हैं या इतिहास पढ़ते हैं उसके अंदर अपन शासन प्रणाली और वो चीजें पढ़ते हैं। एक मतलब रीट के अंदर भी आपके ये चीज आई थी इसमें, है ना, प्रशासन से संबंधित, तो वहां पे ये चीज, ये चैप्टर जो है इसमें से सवाल वहां पे आ जाते हैं। इसमें ज्यादा देखो लोड लेने की आवश्यकता नहीं है। इसके यदि आप नोट्स नहीं भी बनाओगे ना इस चैप्टर के तो भी आपके चलेगा। आप खाली मुझे अच्छी तरीके से सुन लो, समझ लो, तो आपके काम वैसे ही निकल जाएगा। इसमें कठिन कुछ भी नहीं है, ठीक है। चलिए देखो साथियों, प्रारंभ में जागीरदार जो होते थे, यहाँ जागीरदारों की बात है, गांव के प्रशासक हुआ करते थे, ठीक है। अब यदि आप देखोगे ना पेज नंबर तेईस और चौबीस का सार सिर्फ एक स्लाइड पे मैं लेके आ गया हूं, थोड़ा सा चौबीस का बचेगा वो अगली स्लाइड पे है, वो है।
और ये पूरे पेज का सार आपके इसमें आ गया। अब देखो अपने दिमाग में क्या होता है या अपने आसपास का जो परिवेश है, जैसे कि मेरे भी बहुत सारे मित्र हैं राजगुरु राजपुरोहित जिन्हें हम कहते हैं, तो अपने दिमाग में ये रहता है कि जागीरदार वो है, ठीक है, अपा भी कर दिया करा जय रघुनाथ जी की, तो जय रघुनाथ जी की अपने संबोधित करते हैं, मतलब ये पता चल जाता है कि अच्छा ये किसी न किसी राजपुरोहित समाज से बिलोंग करने वाले व्यक्ति को अभिवादन किया है। मेरे भी काफी सारे मित्र हैं, आप लोगों के भी होंगे। उन्हें जागीरदार क्यों कहा जाता है इसके पीछे का भी कारण है। वो देखो राजगुरु, यदि आपने पढ़ा होगा ना राजगुरु शब्द, राजगुरु यानी उस समय तत्कालीन जब राजतंत्र था उस समय राजाओं के जो गुरु हुआ करते थे, राजा ज्यादातर क्षत्रिय हुआ किए और राजाओं के जो गुरु हुआ करते थे उन्हें राजगुरु कहा जाता था। अब राजगुरु जो होते थे ना, बहुत ही मतलब सम्माननीय पद माना जाता था, राजा से भी उच्च माने जाते थे राजगुरु, तो वहां पे बहुत सम्माननीय पद था उनका। फिर वहां पे देखो सम्माननीय पद है तो भाई जिसे राजा के भी गुरु है तो वो कोई सैलरी वैलरी तो लेंगे नहीं, सीधी सी बात है। तो वहां पे भेंट स्वरूप राजा जो है उन्हें जागीर दिया करते थे, सम्मान स्वरूप भेंट स्वरूप आप कह दो जागीर दिया करते थे। तो फिर धीरे धीरे फिर वो क्या कहलाए, जागीरदार कहलाए। एक तो मान्यता है, मतलब मैंने आपको ये बताया सामाजिक जो अपन आसपास परिवेश देखते हैं उसके अंदर मैंने बताया कि जागीरदार क्यों कहा जाता है, ये चीज है, ठीक है। दूसरी अब जागीरदार, दूसरे अब क्या सिर्फ राजपुरोहित या राजगुरु ही जागीरदार होते थे उस समय? नहीं, और भी जागीरें जो है वो दी जाती थी, लेकिन वो ज्यादातर जागीरें किसे दी जाती थी? राजा के निकट संबंधियों को दी जाती थी या बहुत करीबी जो लोग होते थे उन्हें जागीरें दी जाती थी, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये चीज समझनी है, इस चैप्टर के अंदर, इस पार्ट के अंदर यही चीज है। तो यहाँ पे ये अपन इस थोड़े से इस तथ्य को छुआ है क्योंकि जो सामाजिक परिवेश है उसको अपन को टच करते हुए चलना होता है ताकि अपने मानसिकता जो है वो इस हिसाब से सेट हो। देखो राजशाही शासन में, यानी उस समय राजशाही शासन का मन, मतलब क्या है, यानी कि राजतंत्र। राजशाही शासन का मतलब क्या है? राजतंत्र। अब गणतंत्र है, जनता सरकार चुनती है, उस समय वंशानुगत राजा का वंश चला करता था, ठीक है। राजशाही शासन में राजा की शक्ति का प्रमुख केंद्र हो, केंद्र होता था जो मंत्रियों और जागीरदारों की सहायता से शासन चलाता था, ठीक है। राजशाही शासन के अंदर जो शासन जो चलता था, प्रमुख केंद्र क्या थे? जागीरदारों की सहायता से और मंत्रियों की सहायता से। तो जिन्हें जागीर मिलती है, यानी जागीर का मतलब क्या होता है, सबसे पहले यह समझ लेना जिन्हें पता नहीं हो, जागीर का मतलब होता है भूमि या भूमि का कोई टुकड़ा, ठीक है, ये होता था जागीर। अब वहां पे उस जागीर का जो है पूरा ही संचालन प्रशासन वो जिसे मिली वो देखा करते थे, उन्हें जागीरदार उस समय कहा जाता था। विभिन्न रियासतों शासन, विभिन्न रियासतों में शासन संचालन हेतु कई पदाधिकारी हुआ करते थे। अब उस समय जो राज्य होते थे, यानी राजा का जो शासन है वो रियासतें कहलाती थी। ये तो आप सभी को पता है कि अपने भाई एकीकरण भी पढ़ा तो 19 रियासतें, तीन ठिकाने, एक जो है चीफ चीफ केंद्र शासित प्रदेश, ये पढ़ा था। अभी देखो इतिहास वापस दोहराया है, 19 रियासतें और तीन ठिकाने वापस अभी भी अस्तित्व में आने वाले हैं। कहने का मतलब यह है कि जो मुख्यमंत्री साहब ने जो घोषणा की है उसके अनुसार 19 नए जिले और तीन नए संभाग बनने जा रहे हैं। तो यानी कि कहीं ना कहीं 19 रियासतें और तीन ठिकाने वाला ही हिसाब बैठा है। अब रियासतों में वापस वृद्धि हो सकती है, ये सुनने में आया, ठिकाने भी बढ़ सकते हैं, यानी संभाग भी बढ़ सकते हैं। तो ये थोड़ी सी है, इसीलिए तो अपन भूगोल के चैप्टर <coughs> नहीं छू रहे हैं ना, <coughs> भूगोल के चैप्टर छू नहीं रहे। अब देखो यहाँ पे आपके आरबीएसई की पुस्तक के अंदर, आरबीएसई की सिक्स की पुस्तक से है ये, वहां पे कुछ शब्दावलियां दे रखी है। जैसे राजा किसे कहा जाता है, तो राजा की शब्दावली आपको जो ध्यान देना है ना, यानी कि राज्य की संपूर्ण शक्ति का केंद्र जो होगा वो कौन होगा, राजा होगा, यानी सर्वोच्च केंद्र। राजा के कहने से ही सब, यानी सब बाकी जो है प्रशासनिक जितने भी है वो राजा के अधीन होंगे, ठीक है। उसमें से फिर आता है एक मुख्य रूप से मंत्री जाना जाता है। मंत्री का क्या कार्य है, देखो शासन कार्यों में सहायता करना इसका मुख्य कार्य है, यानी कि नीतियां कैसे लागू होगी, भाई मंत्री अभी भी तो यही करते हैं, नीतियां कैसे लागू होगी। इसमें से भी जो प्रमुख मंत्री होता था ना, जो सबसे मेन है, जिनके आपने आज की भाषा मारवाड़ी में कह दिया करे जो खिलो है, ठीक है, भी में जिनमें जो खिलो नहीं वो खिलो दीवान कहलातो, क्या कहलातो, दीवान, यानी कि प्रमुख जो मंत्री था वो दीवान कहा जाता था, ठीक है। मेन खिला जो होता था ना वो दीवान कहलाता था। देखो याद करने के अलग अलग तरीके होते हैं, ठीक। चलिए, बक्से किसे कहते थे, उस समय बक्सी भी कहते थे, मीर बक्सी भी कह दिया करते थे। बक्सी जहां आए वहां समझना कि सेना से संबंधित कुछ ना कुछ है, तो सेना से संबंधित वेतन देना इसका मुख्य कार्य हुआ और सेना से संबंधित अन्य कार्यों की जिम्मेदारी। यहाँ पे वेतन, अब वेतन का मतलब है किसी ना किसी को देना है। वेतन का मतलब तो ऐसे याद रख सकते हो कि वेतन यानी कि बख्शीश दी है किसी को, तो यहाँ पे आपको याद रह जाएगा ये बख्शी, ठीक है, मीर बख्शी भी कह दिया करते थे। फिर आता खजांची, नाम के अंदर ही पता है कि ये कहीं ना कहीं इसके खजाने से रिलेटेड चीज है, यानी ये मैं ध्यान रखता था कि खजाने में वृद्धि कैसे की जाए, ये इसकी जिम्मेदारी होती थी, खजाने में कैसे वृद्धि करनी। तो आमदनी और खर्च के हिसाब को संतुलित रखने का कार्य है। आमदनी के आरा कितना है और खर्च कितना हो रहा है, आय तो अधिक खर्च कम हो तभी तो वृद्धि होगी, नहीं तो वृद्धि कैसे होगी। तो आमदनी और खर्च के हिसाब को जो है संतुलित रखने का कार्य खजांची का होता था और इसका मुख्य कार्य राजकोष में वृद्धि करना होता था, ठीक है ना। भाई रखा भी इसको किस लिए है कि राजकोष में वृद्धि हो, भाई राजकोष खाली होते जाए खाली होते जाए तो बस राजा तो ठन ठन गोपाल हो जाए, तो बस चाल ही गण राज्य। तो ये इसका मुख्य कार्य हुआ। और ये चारों शब्दावली जो है ये दे रखी है आपके किसके अंदर, आरबीएससी की छठी क्लास की पुस्तक में। एक और ये दे रखा है परगना अधिकारी। वैसे तो परगना है ना, वैसे भूमि के किसी टुकड़े के लिए या जिले के किसी भाग के लिए या ऐसे ही प्रयोग हुआ है, लेकिन ज्यादातर जो है तहसीलों के लिए इसको प्रयोग कर लिया जाता था, ठीक है। परगने का इस्तेमाल तहसील के लिए कर दिया जाता था। परगना अधिकारी, परगनों में शांति व्यवस्था बनाए रखने की जिम्मेदारी परगना अधिकारी की होती थी। तो ये परगना अधिकारी, अब देखो नोट्स मेकिंग पैटर्न पे ये तरीका रहता है इसका। अब यदि आप उस किताब को पढ़ोगे ना तो एक्स्ट्रा लैंग्वेज बहुत सारी दी रखी है, एक स्टोरी टाइप दे रखी है, बच्चा पूछता है, शिक्षक से पूछता है, पहले घर वालों से पूछता है, उसमें से जो आपके एग्जाम ओरिएंटेड चीज है, जो एग्जाम के अनुसार इंपॉर्टेंट है, वो निकाल के मैं लाया हूं मक्खन आपके लिए स्लाइड के अंदर, ठीक है। तो ये चीजें हैं, आपको तो सिर्फ ये पढ़ना है, उसके अलावा तो सारा वो एक्स्ट्रा मैटर है। राज्य परगनों में विभाजित होता था, तो राज्य यानी कि अब देखो भाई जिले के अंदर भी जो है कई क्षेत्र होते हैं, तहसीलें होती है, उपखंड होते हैं, ये सारे, तो यहाँ पे वैसे ही इसको तहसीलों के लिए प्रयोग किया जाता था, लेकिन राज्य का एक भाग है, ठीक है। राज्य की सबसे छोटी इकाई इसमें दे रखी है आपके ग्राम, सबसे छोटी इकाई ग्राम होती थी, और ग्राम का जो मतलब प्रशासन संभाला करती थी वो पंचायत होती थी, पंचायतें होती थी। तो अभी भी तो पंचायतें ही होती है, पंचायतें होती है जहां पे सरपंच वगैरह होते हैं, यही चीज है, <coughs> ठीक है। अगली स्लाइड पे आ जाते हैं अपन। देखो ये चॉइस और 25 पेज नंबर का निचोड़ है, चॉइस का कुछ भाग है और फिर 25 का हिस्सा आ गया, ठीक है। राजा द्वारा भाई बंधुओं को जीवन यापन के लिए दी गई जमीन, अब ये यहां जो है निकट संबंधियों को दी जाती थी, यानी कि या तो भाई बंधुओं को दी जाएगी जिससे रक्त संबंध है उन्हें दी जाएगी, है ना। तो भाई बंधुओं को दी गई जमीन के स्वामी जो है उस समय जागीरदार कहलाते थे। जागीरदारी व्यवस्था रक्त संबंध और कुलीन भावना पर आधारित होती थी। तत्कालीन समय की बात हो रही है, अब तो कौन देगा जागीरें, अब कोई देता है क्या राजा? अब राजतंत्र रहा नहीं, अब गणतंत्र है। वहां पे जब राजतंत्र था तो ये जो है रक्त संबंध यानी कि जो ब्लड रिलेशन जिसे बोला जाता है उन्हें, या कुलीन भावना पर आधारित थी। ये कुलीन भावना क्या होती है? ये कुलीन भावना का मतलब होता है उच्च कुल, ठीक है। अब ये क्या है, अब देखो भारत के अंदर इतिहास में यदि सल्तनत काल अपन पढ़ते हैं, वहां पे भी एक शासन हुआ बलबन, जो इस भावना से उसका राजत्व का सिद्धांत था, उसका तो अलग ही हिसाब किताब था, वो खुद को ईश्वर की परछाई मानता था, ठीक है ना। राजत्व का सिद्धांत, रक्त और लोह की नीति अपनाने वाला, वो मतलब ऐसा शासक था, ऐसा सुल्तान था जो मतलब सिर्फ उच्च कुल के व्यक्तियों से बात करता था। वो मतलब ये समझता था गरीबों से बात करनी मतलब मेरे तो मतलब वो उनको कुछ समझता ही नहीं था, ये उसकी नीति थी बलबन की। यहाँ पे कुलीन, ये जो शब्द आया कुलीन भावना, यानी कि उच्च कुल के लोगों को और निकट संबंधी, रक्त संबंधी लोगों को ही जागीरें दी जाती थी विशेष तौर पे। तो ये जागीरदारी प्रथा वहां से शुरू हुई। तो फिर जागीरदार, जागीर मतलब जागीरें दी जाती तो जागीरदारी प्रथा शुरू हुई। राजा महत्वपूर्ण प्रशासनिक पदों पर जागीरदारों की नियुक्ति करता था। अब जिनको जागीरें दी जाती, कईयों के पास में बहुत सारी जागीरें होती, वहीं पे उनकी नियुक्ति फिर मेन प्रशासनिक जो पद होते थे जागीरों के हिसाब से उनकी नियुक्ति की जाती थी, ठीक है ना। अब ऐसा कोई विशेष इसके अंदर उल्लेख नहीं है, आरबीसी में भी ऐसे ही लिख रखा है कि जागीरदारी प्रथा कब शुरू हुई इसका कोई उल्लेख लिखित व्यवस्थित प्रमाण नहीं मिलता है, ठीक है। पहले स्वामी सेवक व्यवस्था नहीं थी। जो जागीरदारी प्रथा है ना, उसमें भी ऐसा नहीं था कि जागीर जिसने दी है वो स्वामी है बाकी सेवक है, ये नहीं थी। बस एक मतलब बॉन्डिंग थी अच्छी सी, ये है भाई एक सौहार्द की भावना थी, एक अपनापन था, उसके हिसाब से दी जाती थी। ये नहीं था कि स्वामी और सेवक की व्यवस्था, ये नहीं थी। लेकिन जैसे जैसे मुगल काल आया तो मुगल काल के अंदर क्या आई, फिर मनसबदारी व्यवस्था आई। मुगल काल में क्या आया, मुगल काल में स्वरूप में बदलाव आया। मुगल काल में क्या आ गई, मनसबदारी प्रथा आ गई। अब किसके पास कितने का मनसब, वो ऊंचा नीचा, ऐसे सात हजारी मनसब भी थे, पांच हजारी थे, किसी को चार हजार का, किसी को हजार का। इसमें भी जात और सवार हुआ करते थे। ये सारे अलग अलग है। मनसबदारी प्रथा में भी बहुत सारी चीजें चलती है, दशमलव प्रणाली पर आधारित है वगैरह वगैरह बहुत सारी है, ठीक है ना। यदि पढ़ने जाए तो मुगल काल के अंदर एक <clears throat> पूरी क्लास मनसबदारी पे हो जाती है कि जहांगीर के समय क्या प्रणाली थी, अकबर के समय क्या थी, शाहजहां के समय क्या थी, सिंह अस्पा दो अस्पा किसके समय थी वगैरह, बहुत सारी इसके अंदर शब्दावलियां चलती है। लेकिन यहाँ पे अपन नहीं डालेंगे क्योंकि आप डाइवर्ट हो जाओगे। फिर अंग्रेजी राज्यों में स्थापना से इसमें और भी बदलाव आ गया। अब अंग्रेजी राज्य जैसे स्थापित हुए तो फिर जो है और भी बदलाव आ गया। ब्रिटिश राज्य अलग हो गए, देशी रियासतें अलग हो गई, इस तरीके से उसमें और बदलाव आया, धीरे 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 बदलाव बढ़ता गया। अब जब अंग्रेजों के समय के कुछ फैक्ट दे रखे हैं कि ब्रिटिश कालीन भारत केंद्र शासित प्रदेशों और ग्यारह प्रांतों में बटा हुआ था तत्कालीन, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त हो गया। अब आपको पता ही है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद विक्टोरिया घोषणा हुई थी, एक महारानी ने घोषणा की थी, उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त होकर शासन सीधा चला जाता है किसमें, ब्रिटिश क्राउन के तहत चला जाता है, ब्रिटिश ताज के तहत पास चला जाता है। पहले तो ईस्ट इंडिया कंपनी आती है, व्यापारियों का एक दल आता है, फिर वो धीरे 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 जो है यहाँ पे कब्जा करते हैं, तो ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन रहा। फिर ये अठारह सौ अट्ठावन वाला जो एक्ट आया, इसके बाद में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त कर दिया गया और ब्रिटिश ताज के अधीन ये शासन चला गया था, ठीक है। उस समय एक प्रशासनिक बदलाव किया गया, ये तो ब्रिटिश ताज वाला ध्यान रखना। प्रशासनिक बदलाव ये किया गया कि गवर्नर जनरल का पद बदल के वायसराय का पद गठित कर दिया गया और पहला वायसराय तत्कालीन गवर्नर जनरल जो था वही पहला वायसराय बन गया, जो था लॉर्ड कैनिंग।
अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय लॉर्ड कैनिंग था। इसे दयालु गवर्नर जनरल भी कहा गया, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जितने क्रांतिकारी जो पकड़े गए थे उन्हें इसने माफ कर दिया था बाद में, तो फिर ये दयालु गवर्नर जनरल भी कहलाता है। एक फैक्ट ये दे रखा, 1935 का अधिनियम 1 अप्रैल 1937 से लागू हुआ, जिसके तहत अजमेर मेरवाड़ा का प्रशासन भारत सरकार के गृह मंत्रालय के अधीन लाया गया। यानी अजमेर मेरवाड़ा जो था ना, केंद्र शासित था, केंद्र शासित प्रदेश था। आप अपने एकीकरण पढ़ते हैं या अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पढ़ते हैं तो अपन ये पढ़ते हैं, चीफ सीप ठिकाने रियासतें अलग अलग पढ़ते हैं। ये केंद्र शासित प्रदेश था, वहां से सीधा संचालित होता था, ठीक है। तो ये है। अब वैसे अधिनियम तो देखो 1909 का भी है, 1919 का भी है, 1935 का भी है, और ये तो सबसे मेन है 1935 का तो। <clears throat> लेकिन अपने क्या है, जितना आरबीएससी में इतना दे रखा है आपके। अब इस चैप्टर में ये नोट्स मेकिंग पे ये मसाला निकलता है। अब तेईस चौबीस पच्चीस तीन पेज के अंदर से ये दो स्लाइड वाला मक्खन निकलता है जो मैंने आप लोगों को दे दिया है। अब अपन आते हैं इसकी अगली स्लाइड पे। अगली स्लाइड में साथियों अध्याय आठ पे आ जाते हैं अपन सीधे। मैंने बता दिया, आप चाहो तो चेक कर सकते हो। बीच में जो है एक नदियों वाला टॉपिक है, अफवाह वाला, तो नदियों के जिले बदलने पर उसमें काफी सारे फैक्ट बदलेंगे, तो वो चीजें जो बदलेगी वो अपन नहीं छू रहे हैं, भूगोल वाले चैप्टर नहीं छुएंगे, ये मैंने कहा था। जब बदल जाएगी तब भूगोल वाले भी बता देंगे, क्योंकि बदलेगी तो भूगोल के अनुसार फिर किताबों के अंदर भूगोल वाले चैप्टर भी बदलेंगे, तो वो अपन <coughs> उसको लेंगे। अब इसमें जो है अपन अध्याय आठ में आजीविका के प्रमुख साधन इनको पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इसके अंदर कृषि पढ़ेंगे, आज मुख्य रूप से अपन कृषि पढ़ने वाले हैं, ठीक। फिर इसके अंदर पशुपालन, खनन वगैरह ये भी है। ये कल संडे वाली एक बड़ी क्लास होगी, उसके अंदर ये पढ़ेंगे कृषि, पशुपालन वगैरह, और इसका अगला चैप्टर जो है वो मैं आपको ये विश्वास दिला सकता हूं कि आरबीएससी जो मैं पढ़ा रहा हूं ना, एग्जाम अप्रोच के अनुसार जहां एग्जाम में प्रश्न बनने की संभावना है, आप मानकर चले आपने छठी से दसवीं राजस्थान अध्ययन की किताबें नहीं भी पढ़ी या नहीं भी लाई, आपके कम से कम दो सौ ढाई सौ रुपए बच जाएंगे यदि नहीं भी लाते हो तो। और डेटा तो आप वैसे भी इधर उधर खर्च कर ही देते हो, तो आप नहीं भी लाते हो ना और इन्हें व्यवस्थित तरीके से पढ़ लेते हो तो छूटेगा कुछ भी नहीं। आप मानकर चलें कि आरबी में से, आरबीएससी में से सवाल बन रहा है तो शुक्र शनि रवि की जो क्लासेज आ रही है निश्चित रूप से आपकी पूरी पकड़ उस पर हो रही है। और यदि मैं इसी बैच को पेड करता तो कम से भी कम हजार, बारह सौ, पंद्रह सौ रुपए तो फीस रख सकते थे। लेकिन मतलब क्या, जब गरीब विद्यार्थी नहीं पढ़ पाए, जो किताबें लाने में असमर्थ है, उससे यदि यहाँ हजार पंद्रह सौ रुपए लेकर पढ़ाए तो फिर मतलब ही क्या, जब उसके तो फिर वो भी बात वहीं की वहीं हो गई। इसलिए अपनी सारी क्लासेस, जितनी भी क्लासेज आती है, जिस भी सब्जेक्ट की देते हैं, चाहे हिंदी, साइंस वगैरह जो भी शुरू हो रही है, सारी की सारी क्लासेस आज दिन तक दो साल हो गए मुझे यूट्यूब पर आए हुए, मैंने किसी भी क्लासेस का पैसा नहीं लिया, जबकि मैंने कोर्स पूरे पूरे करवाए हैं। वरिष्ठ अध्यापक के, रीट के, पात्रता परीक्षा, मुख्य परीक्षा, सारे के सारे सवाल बने यूं के यूं, लेकिन मैंने पैसा नहीं लिया है। कारण यह है कि मैंने चैनल को शुरू ही इसलिए किया है कि जो शिक्षा से वंचित है, जो कोचिंग नहीं कर पाते बेहतर, वो बेहतर तरीके से पढ़ सके। सभी के लिए है, लेकिन जो है उन उन बच्चों को बहुत ज्यादा फायदा इससे मिल रहा है, तो इसलिए साझा जरूर करें। ऐसे बच्चों तक रीच पहुंचाने का जिम्मा आपका भी है, नैतिक कर्तव्य आपका भी बनता है कि ये जो प्रयास किए जा रहे हैं उनको सही दिशा में सही लोगों तक पहुंचाना। ठीक है, चलिए अध्याय आठ पे अपन आ गए हैं, आजीविका के प्रमुख साधन। अब आजीविका यानी कि अपना जीवन कैसे चलेगा आगे, भाई आगे जीवन चलाने के लिए क्या चाहिए, मणिये लगेंगे, मणिये समझो ना, यानी कि पैसे लगेंगे। अब पैसे कैसे आएंगे, तो या तो खेती से आ सकते हैं, कृषि से आ सकते हैं, या कोई पशुपालन कर रहा है तो उससे आ सकते हैं, दूध दही घी वगैरह बेचकर उससे आ सकते हैं, और भी पशुपालन में और भी बहुत सारे ऊन वगैरह ये भी होते हैं। या आप इससे भी नहीं आता तो कोई खनन या कोई ऐसी चीज है उससे आ सकते हैं, कोई खान से निकलने वाले पत्थर वगैरह इनसे आ सकते हैं। इससे भी नहीं आते तो उद्योग से आ सकते हैं। उद्योग बहुत बहुत तरह के होते हैं, लघु उद्योग, कुटीर उद्योग, मध्यम उद्योग, बहुत तरह अलग अलग उद्योगों से आ सकते हैं। उद्योगों से भी नहीं आते हैं तो फिर सर्विस से आ सकते हैं, नौकरी जिसे बोलते हैं, जो सेवा के क्षेत्र है उनसे आ सकते हैं। तो ये सारे ही क्षेत्र जो है आजीविका के साधन है। जैसे हड़प्पा काल में और वैदिक काल में अपन देखें तो कृषि, पशुपालन वगैरह इन पे निर्भरता रहती थी। उससे भी पहले आजीविका के लिए क्या करते थे, शिकार किया करते थे, खाना यही टारगेट था। अब बहुत सारे अपने शौक मौज वगैरह खूब हो गए, तो ये जो है सोसाइटी में एक स्टैंडर्ड मेंटेन करना, एक मतलब वैल्यू बनाकर चलना, इसके लिए भी जो है बहुत सारे लोग जो है इसके लिए खर्चा करते हैं वगैरह, तो उनके आजीविका के साधन भी उस तरीके के होते हैं। जिसका जैसा देखो, जिसकी जैसी चादर वो उतने पांव पसारता है। ठीक है, चलिए, राजस्थान के लोग जीवन के लिए खनन, कृषि, पशुपालन, उद्योग, सेवा आदि क्षेत्रों में कार्य करते हैं, जिसमें से आज अपन जो पढ़ रहे हैं साथियों वो है कृषि, जो आरबीएससी में आपके दे रखा है उसके अकॉर्डिंग मैं बात कर रहा हूं। वैसे तो कृषि तो अपने पढ़ते हैं रेगुलर जो कंपटीशन के बैच वाली क्लास में, उसमें तो बहुत व्यवस्थित तरीके से और अलग पढ़ते हैं। यहाँ पे क्या है, जितना आरबीएससी में दे रखा है उससे थोड़ा सा मैं आपको अप लेकर जाता हूं ताकि आपके और भी चीजें क्लियर हो जाए। जैसे कि ये फसलें सारी आपके आरबीएससी के इस चैप्टर में नहीं दे रखी, लेकिन मैंने शामिल की है ताकि आप लोगों की ये चीज क्लियर हो। ठीक है, चलिए, राजस्थान की कृषि मानसून का जुआ कहलाती है। ठीक है, इससे प्रश्न ऐसा नहीं कि इससे प्रश्न नहीं बनता, इससे प्रश्न बनता है। मानसून का जुआ इसलिए कहलाती है क्योंकि राजस्थान में सिंचाई के इतने पर्याप्त साधन नहीं है जितने होने चाहिए, और पश्चिमी राजस्थान आप देख सकते हो सूखे का प्रभावित रहता है। अब तो चलो इंदिरा गांधी नहर आने से काफी सारा फायदा हुआ भी है, लेकिन पहले जो है बहुत सारे और ऐसे क्षेत्र अभी भी है जहां पे सूखे से प्रभावित वो रहते हैं, कृषि नहीं हो पाती है वहां, वो निर्भर करते हैं मानसून के ऊपर। भाई मानसून अच्छा है, बारिश अच्छी हो रही है तो फसल अच्छी होगी, बारिश अच्छी नहीं हो रही है तो ये जुआ है एक तरह का, फसल उगा उगा दी, अब उससे वो निकलेगी वापस नहीं निकलेगी, तो ये एक तरीके का क्या है, जुआ है, रिस्क। ठीक है, ये यहां वर्ष में तीन तरह की फसलें होती है, मुख्यतः तीन तरह की होती है अपने यहाँ पे।
अब इसमें मैं नकदी फसलें और वो सब शामिल नहीं कर रहा हूं, इसमें जो दे रखी है वही है। मुख्यतः तो दो ही होती है, रबी और खरीफ, लेकिन एक और जायद वाली भी, ठीक है, क्योंकि देखो थान ध्यान है चौमासा सीजन आवे नहीं, आम सीजन आए, ए मतीरान तरबूजान खरबूजान ए खाना पड़े, तो ए की में गाला पचे, अगर जायद ने नहीं रखा तो ए काकड़ी तरबूजा मतीरा ए खीरा हीरा ए किम गाला, तो ए गालन वास्ते जायद की फसलें अच्छी है, ठीक है, रिजगो इजगो है जिको ए जायद में आ जाया करे। तो यहाँ पे देखो रबी, रबी की बुआई का जो समय होता है वो अक्टूबर से दिसंबर तक माना जाता है। अब ये मतलब थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है, उसमें आप इतना दिमाग मत लगाना। यानी कि सर्दी में बुआते हैं और गर्मी के शुरुआत में इसको काट दिया जाता है, अप्रैल से जून के अंदर इसे काट दिया जाता है, ठीक है ना। अब जैसे अब आप देखोगे तो अब कटाई चल रही है रबी की, है ना। तो इसमें फसलें कौन कौन सी आ जाती है, गेहूं, जीरा, अलसी, चना, अरबी, जौ, अफीम, धनिया, मटर आदि। मैंने जब कृषि वाली क्लास ली थी तब वहां पे आपको बहुत शानदार शानदार ट्रिक से ये सारी चीजें बताई थी कि रब जी अगर चाहे अरबी सूरज जो अधमरा इसे सर से पकड़ तारे पर फेंक दे, ये बताया था। खरीफ चचा वार वार कह रहा के गन्ना मंडी में मूंगफली खाकर सोए उठे। कृषि वाली वो क्लासेस अभी भी यूट्यूब पर है, तो आप सर्च करके वहां से देख सकते हो। कोई भी क्लास आपको सर्च करनी हो ना, उस क्लास के टॉपिक का नाम लिखे, आगे लिखे सिर्फ GGD, आपको सीधी ही वो क्लास वहां पे मिल जाएगी, पहले या दूसरे वीडियो में मिल जाएगी। आगे सिर्फ GGD लिखे, इतना तो आप लोगों का ये भाई सक्षम हो चुका है कि आप सिर्फ GGD लिखोगे तो आपको उस क्लास मिल जाएगी वहां पे, ठीक है। ये आप लोगों का प्रेम है। तो ये तो ये चीजें वहां बता रखी है, जिसको लगे महसूस हो कि जिन्होंने नहीं पढ़ी ट्रिक वगैरह वो वहां से देख सकते हैं। खरीफ की फसलें, बुआई इसकी लगभग जून से अगस्त में, यानी कि बुआई जो है ना वो मानसून में मान के चले आप, बुआई इसकी लगभग लगभग मानसून में होती है और कटाई सितंबर अक्टूबर के अंदर, सर्दी के अंदर इसकी कटाई हो जाती है। इसके अंदर आपके चवला है, ये चावला नहीं है, ये चवला है, ठीक है ना। चवला यानी चौला, चौला कह दिया करते, चवला, चावल, ग्वार, जवार, बाजरा, मक्का, मूंगफली, ये सारी चीजें आ जाती है आपके खरीफ के अंदर। फिर जायद, जायद की जो है ये मार्च अप्रैल में लगभग होते हैं और मार्च से जून जुलाई तक ही समझो ना ये चलता है। यानी कि इसमें कौन कौन सी आ जाएगी, तरबूज है, खरबूजा, ककड़ी, सब्जियां, तोरई, मतीरा, रिजगा वगैरह ऐसा। ए मतीरे की राड जो हुआ युद्ध हुआ नागौर बीकानेर के बीच, और मतीरो, ए तरबूजा, खरबूजा, ए सब चीजें जिसमें मतलब पानी की मात्रा ज्यादा होती है, वो सारी की सारी आपके जायद फसलों के अंतर्गत आती है। अब ये नहीं दे रखी थी उसके अंदर, लेकिन अपन को शामिल करनी पड़ी। ये माह नहीं दे रखे थे उसके अंदर, लेकिन मुझे पता है कि मेरे विद्यार्थियों को क्या चाहिए तो मुझे शामिल करना पड़ता है, ठीक है।
अध्याय आठ का ही अगली स्लाइड है आजीविका के देखो तैयलीस और चौवालीस पेज का सारांश है। राजस्थान में कृषि के पिछड़ेपन के कारण, अब यहां से है ना कूट वाले प्रश्न बन जाते हैं। पिछड़ेपन के कारण क्या क्या है, बहुत अच्छी तरीके से इसमें दे रखा है, मुझे अच्छा लगा। पिछड़ेपन के कारण मैंने हूबहू लिए हैं। देखो क्या है, सूखा। अब सूखे से प्रभावित कौन सा क्षेत्र रहता है? राजस्थान का पश्चिमी भाग ज्यादा सूखे से प्रभावित रहता है, ये सबसे बड़ी समस्या है। फिर सूखा होने के कारण फिर रेतीली जमीनें हो जाती है, वहां पे भी अपने कृषि सही तरीके से नहीं होती। ऊसर और बंजर भूमि ने भूमि हो जाती है, ये भी सूखे का प्रभाव के कारण होता है कहीं ना कहीं। मृदा अपरदन होने लगता है। मृदा अपरदन फिर कई तरीके से होता है, पानी से भी होता है, लेकिन अपने यहाँ पश्चिमी राजस्थान में यदि देखें तो हवाओं से ज्यादा होता है, तो मृदा अपरदन होता है। तो ये सारी चीजें प्रभावित करती है। दूसरा आर्थिक कारण है। आर्थिक कारणों में क्या है, किसानों की निर्धनता। यदि किसान मान लो सक्षम भी है, अमीर है, तो वो कहीं ना कहीं जुगाड़ लगा देगा, कहीं पैसे खर्च करके सिंचाई के कुछ साधन ऐसे उपलब्ध कर देगा, भाई बोर कर देगा या कोई ऐसे कर देगा। लेकिन निर्धनता सबसे बड़ी आर्थिक <coughs> कमजोरी के अंदर आता है, कारण के अंदर आता है। उपज का कम मूल्य, मान लो उपज कर भी दी लेकिन फिर बे, बेचने जाते हैं तो न्यूनतम समर्थन मूल्य भी उन्हें नहीं मिल पाता है, बहुत कम जो मूल्य होता है वो लिया जाता है, तो वहां पे किसान बहुत परेशान होते हैं, उनको उपज का वास्तविक मूल्य नहीं मिल पाता है, तो उनकी मतलब मेहनत का जो है हक उन्हें नहीं मिल पाता है। यहाँ पे भी इससे फिर किसान निर्धन रह जाते हैं। पुरानी तकनीकों का प्रयोग करना, नई नई जो टेक्नोलॉजी आ रही है उनसे परिचित नहीं होना या उनके लिए सक्षम नहीं होना, तो फिर पुरानी तकनीकें काम में ली जाती है। सिंचाई के साधनों की कमी होना और उत्तम खाद बीज की कमी होना, ये भी आर्थिक कारणों के अंदर आएंगे। संगठनात्मक कार्य कारण, इसमें भू स्वामित्व की समस्या। अब देखो कई बार ऐसा होता है, आप लोगों को तो देखो आसपास देखते भी हो कि जमीनें जो है कृषि के लिए दी जाती है, ठीक है। अब उसमें भू स्वामित्व की समस्या हो जाती है, भाई उसने जितना उगाया है उसका उस, उसे कितना परसेंटेज मिलेगा कितना नहीं मिलेगा, ये वाली समस्या हो जाती है। फिर भूमि का स्वामी कौन है, वो ज्यादा लेता है कम लेता है, तो ये संगठनात्मक समस्या आ जाती है। नीतिगत कमजोरियां आ जाती है इससे, और ये सारी समस्याएं जो है कृषि में पिछड़ेपन के कारण के अंतर्गत आती है राजस्थान के संदर्भ में। कुछ राजस्थान के संदर्भ में फैक्ट दे रखे हैं, इनको बोलते हैं फैक्ट, ठीक है। फैक्चुअल क्लास होती है ना, वो ये स्लाइड देख रहे हो वो फैक्चुअल क्लास है। <coughs> इस तरफ जो देख रहे हो आप वो कंसेप्चुअल है, उसके अंदर कंसेप्ट होते हैं कि ये क्या है। अब ये कंसेप्ट है, ये सारी चीजें मैंने आपको समझाई है, ये कंसेप्चुअल है। ये जो है ये फैक्चुअल क्लास है, ठीक है। ये स्लाइड, अब ये फैक्ट सारे के सारे दे रखे हैं अपने इस किताब के अंदर। देश में सर्वाधिक बाजरा, सरसों, ग्वार का उत्पादन कहाँ होता है? राजस्थान में। उत्तर प्रदेश के बाद जौ और चना उत्पादन में भारत में दूसरे स्थान पर है राजस्थान। पश्चिमी, ये आंकड़े बदलते रहते हैं, आर्थिक समीक्षा के अनुसार ये आंकड़े बदल जाते हैं, ठीक है। पश्चिमी राजस्थान में बाजरा सर्वाधिक बोया जाता है, यानी कि बाजरा सबसे ज्यादा कहां? पश्चिमी राजस्थान में बोया जाएगा। मक्का पूछेंगे तो दक्षिणी राजस्थान में जाएंगे। दक्षिणी राजस्थान में मक्के की खेती अधिक होती है, मेवाड़ साइड में बहुत की जाती है मक्के की खेती।
श्री गंगानगर, हनुमानगढ़ ये जो क्षेत्र है, अब श्री गंगानगर गेहूं उत्पादन में अग्रणी है, हनुमानगढ़ और गंगानगर वाला क्षेत्र गेहूं उत्पादन के अंदर अग्रणी रहता है। पश्चिमी राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर से करीब 17.5 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई की सुविधा का विकास हुआ है। राजस्थान में सिर्फ 35% फसली क्षेत्र सिंचाई सुविधा उपलब्ध है, 35% फसली क्षेत्र में ही लगभग सिंचाई सुविधा उपलब्ध है, ठीक है। अब इसमें भी क्या है साथियों कि जैसे कुएं और नलकूप होते हैं ना, इनसे सबसे ज्यादा सिंचाई जैसे कि आपकी कर दी जाती है लगभग छियासठ प्रतिशत के करीब। बाकी जो है फिर नहरों से और तालाबों से तो बहुत ही कम, एक परसेंट की समथिंग ही रहती है। यह सिंचाई की यहाँ की सुविधा, यहाँ की व्यवस्था जो है ये रहती है। तो ये अपने हो चुका है। देखो अब अपने आज क्या पढ़ा है, आजादी से पूर्व सरकार में अपन ने जागीरदारी व्यवस्था को समझा, ठीक है, पूरी की पूरी ये शब्दावली समझी, राजा और मंत्री और ये सारे प्रमुख मंत्री, दीवान क्या करें, बख्शी और सेनाओं संबंधित है, खजांची खजाने का ध्यान रखेगा, ये परगना अधिकारी वगैरह ये। फिर आए अपन जागीरदारी, मतलब जागीरें दी किसको जाती थी, क्या इनके पीछे भावना रहती थी वो वगैरह वो सारी चीज। फिर आए ब्रिटिश कालीन कुछ फैक्ट दे रखे थे, इनको अपन ने पढ़ा है, ठीक है। इसके बाद में अपन आए हैं कृषि, यानी कि आजीविका के प्रमुख साधन। इसमें आज अपन ने कृषि पढ़ा है। अब ये रबी की फसलें और ये सारे ये फोटो यार भी इसी में ऐसे कैसे दे रखा है। तो आजीविका के साधनों में अपने रबी, खरीफ और जायद फसलें कौन कौन सी है, ये यहां से प्रश्न बहुत बनता है, ध्यान रखना, ये फसलों से बहुत बनता है, यहाँ ये सीधी सीधी पूछी जाती है ये। और उसके बाद में जो है राजस्थान कृषि के पिछड़ेपन के कारण और राजस्थान की कृषि से संबंधित कुछ फैक्ट अपन ने पढ़े हैं। फिर ये जो स्लाइड है ये अपनी तो है, देखो एंड वाली स्लाइड यही रहती है। जितनी भी पीडीएफ, जैसे कि कल की जो आरबीएससी की क्लास की पीडीएफ थी वो भी आपको टेलीग्राम पे उपलब्ध करवा दी गई, यानी कि क्लास होने के 24 घंटे के अंदर अंदर आपको पीडीएफ दे दी जाती है। तो कल वाली पीडीएफ दे चुके हैं। बहुत जल्द आप लोगों के लिए साथियों, <clears throat> एक तो बहुत जल्द ध्यान देना, ये सबसे महत्वपूर्ण चीज है, एनसीईआरटी और आरबीएसई दोनों की अलग-अलग सेपरेट टेस्ट सीरीज आप लोगों के बन रही है। और टेस्ट सीरीज ऐसी बन रही है कि एक एक प्रश्नों को एग्जाम अप्रोच के अनुसार इनमें से छांटना और उन उस हर प्रश्न पर अभ्यास करवाना हमारा टारगेट है। लगभग लगभग सत्तर से पिचहत्तर प्रतिशत काम हमारा हो चुका है। काफी सारे चैप्टर की टाइपिंग चल रही है। जैसे ही छठी सातवीं आठवीं के चैप्टर जो है टाइप हो जाते हैं तो फिर मैं उसे पब्लिक कर दूंगा। बाकी के चैप्टर साथ साथ में जुड़ते रहेंगे ताकि आप लोग इस शांति काल के अंदर ये आरबीएसई और एनसीईआरटी का टंटा ही खत्म कर दो। कि आपको बार बार लोग कहते हैं एनसीईआरटी पढ़ो, आरबीएसई पढ़ो, लेकिन प्रयास बहुत कम लोग करते हैं वापस कि भाई पढ़ना इसमें से ये चीज है। अब मैं भी कह दूं आपको कि एनसीईआरटी पढ़ो, अब पता चला कल मेरे कहने से 25 किताबें आप एनसीईआरटी की लेकर तो आ गए, अब उन्हें पूरा करने में 2 साल लग गए, फिर मेरे कहने का मतलब क्या निकला, वो स्मार्ट स्टडी कैसे हुई फिर? तो यहां पे मैं प्रयास ये कर रहा हूं कि यही टेस्ट सीरीज जो आपको अन्य प्लेटफॉर्म चाहे कोई भी, देखो जो अपना ऐप है आप लोग सभी देखते हो, टेस्ट एक साथ खुलते हैं, फैसिलिटी सारी देखते हो, उसको मेंटेन करने में जितनी लागत लगती है ना, मैं सिर्फ वो लेता हूं। मैं ये टेस्ट सीरीज है हजार रुपए ग्यारह सौ रुपए में भी अगर दूं ना तो ये हंसते हंसते जाएगी, क्योंकि इसके अंदर गुणवत्ता बहुत ज्यादा है और ऐसी चीजें मिलती नहीं है क्योंकि इसमें मेहनत लगती है। हम छह महीने से खप रहे हैं इसके अंदर, तब जाकर अब ये जो है पकने पे आई है, यानी कि अब विद्यार्थियों को बहुत जल्द मिलने वाली है। लेकिन अपन जो है इनको बिल्कुल इस चार्ज के अंदर देंगे, इसके अंदर कि विद्यार्थी हंसते हंसते जो है उसे बहुत अच्छी तरीके से अभ्यास कर सके, अंतिम पंक्ति में बैठा हुआ विद्यार्थी भी बहुत बेहतरीन तरीके से अभ्यास कर सके और इसे एक्सेस कर सके, ये अपना टारगेट रहेगा। ठीक है, तो ये जैसे ही पब्लिक हो जाएगी, मतलब बन जाएगी, कुछ स्टेप चैप्टर टाइप हो जाएंगे बहुत अच्छी तरीके से, तो फिर उसे पब्लिक कर देंगे, बाकी चैप्टर जुड़ते जाएंगे। ठीक है, वो मिलेगी कहाँ आपको? GGD ऐप पर मिलेगी, गौरव ज्ञान धारा ऐप पर, जो प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी 1stgrade की और रीट पात्रता की और ये सब टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज उस पर ऑलरेडी दे रखी है, जो चल रही है, जो बिल्कुल नॉर्मल पचास साठ रुपए जैसे शुल्क में उपलब्ध करवा रखी है। हर टॉपिक पे हर प्रश्न पे अभ्यास कर सकते हैं। तो जिसको जो आवश्यकता महसूस होती है अभ्यास की, वो देख लेना। अभ्यास आज की तारीख में एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन चुका है कंपटीशन एग्जाम का, लेकिन आर्थिक रूप से कमजोर विद्यार्थी कहीं ना कहीं इससे वंचित रह जाते हैं। लेकिन जब से आप लोगों का सहयोग हमें मिला है और GGD प्लेटफॉर्म अस्तित्व में आया है, तब से अभ्यास वाली समस्या हर तरीके से हर विद्यार्थी के लिए मिट चुकी है। हर विद्यार्थी अभ्यास कर सकता है और बेहतरीन अभ्यास कर सकता है। टेस्ट सीरीज के मामले में टॉपिक वाइज आप देख लेना, सबसे बेस्ट टेस्ट सीरीज चल रही है राजस्थान के अंदर अपनी GGD की। ठीक है, तो यही चीज अब एनसीईआरटी और आरबीएसई टेंशन ही छोड़ो, आप लोगों के सारा ही सब कुछ कंप्लीट होने वाला है। आप लोगों का प्रेम और स्नेह सहयोग की अपेक्षा करता हूं, ये इसी तरीके से बनाए रखें। अपन मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, अगली क्लास में। तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।